Bharat Gaurav Acharya Shri Pulak Sagar ji Gurudev के प्रवचन और लेटेस्ट धार्मिक भजन व कार्यक्रम निशुल्क देखने व सुनने के लिए हमारे YouTube channel Jinsharnam media को आज ही Subscribe करें।
अभी कहा जा रहा था कि मैं जिन शरणम तीर्थ का सृजन कर रहा हूं। एक बात याद रखना नासिक वालों, देश में मंदिर बनाना मेरा काम नहीं है, देश को मंदिर बनाना मेरा काम है। मेरा काम है पूरे देश को मंदिर बना दिया जाए, एक एक बच्चे को मंदिर बना दिया जाए, एक एक परिवार को मंदिर बना दिया जाए और एक एक घर को मंदिर बना दिया जाए। ध्यान रखिए मान्यवर, आज एक विषय लेकर आया हूं। विषय थोड़ा गंभीर है। मैं एक संत हूं, मुझे बहुत गहरे आध्यात्मिक प्रवचन करना चाहिए, मुझे समय सार पर बोलना चाहिए, मुझे अध्यात्म पर बोलना चाहिए, मुझे धर्म पर बोलना चाहिए, लेकिन मैं देखता हूं कि अध्यात्म को परोसने से पहले पात्रता होना चाहिए। आदमी भगवान बनने की होड़ में शामिल है और इंसान नहीं बन पा रहा है। ध्यान रखना, मैं चाहता हूं कि भगवान हम बाद में बन लेंगे, पहले सच्चे और अच्छे इंसान बनकर के खड़े हो जाएं, क्योंकि मेरी सोच है, मेरी थिंकिंग है, मेरा विचार है, जहां तक मैं सोचता हूं कि आज का सच्चा और अच्छा इंसान भविष्य का भगवान हुआ करता है। ध्यान रखिए, भगवान कोई आसमान से नहीं उतरा करता है, भगवान हमारे भीतर ही प्रकट हुआ करता है। ना जा मंदिर, ना जा मस्जिद, ना जा तीर्थ स्थान, तेरे मन में बसे हैं भगवान। ध्यान रखिए, जीवन उसी का नाम है। विचार करना है। अमेरिका के राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन, उन्होंने अपने बच्चे को स्कूल में दाखिला कराया। एक बेहतरीन स्कूल में उस बच्चे का दाखिला हुआ। पहले ही दिन जब बच्चा स्कूल गया तो अब्राहम लिंकन ने उस स्कूल के क्लास टीचर को एक पत्र लिखा। बात बहुत छोटी है, बात बहुत बड़ी है, ध्यान रखना। एक पत्र लिखा क्लास टीचर के नाम। उन्होंने लिखा कि आदरणीय शिक्षक महोदय, मैं आपसे एक निवेदन करना चाहता हूं। निवेदन इतना ही है कि आज मेरा बच्चा स्कूल में दाखिला ले रहा है। मैं आपसे यह कहूंगा कि मेरे बच्चे को जब आप पढ़ाएं ना, तो ये सोचकर मत पढ़ाना कि किसी राष्ट्रपति की औलाद है, ये सोचकर पढ़ाना कि एक इंसान की औलाद है। ध्यान रखिए, बिल्कुल मत सोचना मन के किसी कोने में कि राष्ट्रपति की संतान है, क्योंकि मुझे मालूम है एक गुरु राष्ट्रपति के बच्चे को कभी नहीं पढ़ा सकता है, एक गुरु इंसान के बच्चे को ऊंचाइयां प्रदान जरूर कर सकता है। मेरे बच्चे को बताना, मेरे बच्चे को केवल किताबी ज्ञान नहीं देना, अक्षरों का ज्ञान नहीं देना। ये देश का, अमेरिका का राष्ट्रपति निवेदन करता है कि मेरे बच्चे को अक्षर का ज्ञान नहीं, मेरे बच्चे को अनुभव का ज्ञान प्रदान करना। ये स्कूल स्कूल नहीं होता है, इंसान को इंसान बनाने की एक फैक्ट्री हुआ करती है। ध्यान रखिए, मेरे बच्चे को ये सिखाना कि इस परीक्षा में अच्छे नंबर आए, अरे दो नंबर कम हो जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन जिंदगी की परीक्षा में हमेशा अव्वल रहना चाहिए। जीवन के परीक्षा में हमेशा नंबर वन। मेरे बच्चे को सिखाना कि बेटा ये जिंदगी है, ये सांप सीढ़ी का खेल है, ये जिंदगी। यहां सीढ़ी की तरह चढ़ाने वाले लोग भी मिलेंगे और सांप की तरह डसने वाले लोग भी मिला करते हैं। और मेरे बच्चे को बताना कि बेटा इस दुनिया में ध्यान रखना, जिंदगी कोई रेल की पटरी नहीं है कि जिस पर जीवन की ट्रेन सरपट भागती जाए। जिंदगी सांप सीढ़ी का खेल हुआ करता है। और उसे बताना कि मेरे बेटे जिंदगी में कभी-कभी ऊंचाइयां मिल जाएं तो फूलना नहीं, और कभी-कभी निराशा हाथ लगे तो दुखी मत होना। ये जिंदगी का पाठ हुआ करता है। और अंतिम निवेदन उस राष्ट्रपति ने कहा, मेरे बच्चे को यह सिखाना कि बड़ों का सम्मान कैसे किया जाता है और छोटों से प्यार कैसे किया जाता है। मान्यवर, शिक्षा अक्षरों की नहीं होती, शिक्षा अनुभव की हुआ करती है। ध्यान रखना। आज मैं यदि आपके बीच यहां बैठा हूं तो अक्षर ज्ञान की दम पर नहीं, मेरे परिवार से जो मुझे ज्ञान के संस्कार और अनुभव मिले हैं उसकी दम पर मैं आज यहाँ पर आकर के बैठा हुआ हूं। ध्यान रखना, एक आदमी केवल डिग्रियों से महान नहीं बना करता है, एक आदमी केवल अच्छे अच्छे नंबर से महान नहीं बनता है। महान बनने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है। ध्यान रखिए, जिंदगी के साथ जीना पड़ता है। महानता किसे कहते हैं? एक व्यक्ति मेरे पास आए, बोले कि महाराज मैं आपके सामने ऊंची कुर्सी पर बैठ जाऊं? मैंने कहा चिंता मत करो, मैं तो कह रहा हूं मेरे बाजू में आकर बैठ जाओ, मुझे क्या प्रॉब्लम है, आओ ना, मैं कोई नेता तो हूं नहीं। नेता और संत में इतना अंतर होता है। नेता बैठता है कुर्सी पर और संग संत बैठता है पाटे पर। नेता कहता है कुर्सी का मतलब मेरे बाजू में कोई और नहीं, और संत कहता है मैं भी बैठा हूं, आओ नासिक वालों जिनको जरूरत है मेरे साथ बैठते जाओ, बैठते जाओ, बैठते जाओ। ध्यान रखना ये कुर्सी नहीं है, ये सिंहासन हुआ करता है। ध्यान रखना। मान्यवर, आपसे निवेदन है मेरा, एक गिद्ध आकाश में उड़ रही थी, चील आकाश में उड़, तुम्हारे मराठी में क्या बोलते हैं, समझ आ रही है ना? कितने समझदार हो। जब तुम्हें एक अक्षर में ही समझ आ जाता तो एक घंटा क्यों बुलवाते हो मुझे? ध्यान रखिए। एक गिद्ध आकाश में उड़ रही थी, उसने नीचे देखा चकोर को। चकोर चातक पक्षी जो हमेशा चांद को निहारा करता है। चातक पक्षी को देखा तो गिद्ध ने कहा कि ओ चातक, ओ चकोर, कैसी जिंदगी तेरी, क्या धरती पर बैठकर चांद को तकते रहता है, चांद की तरफ देखते रहता है, पीऊ पीऊ करते रहता है। मेरी जिंदगी देख, मैं कैसे आसमान में उड़ा करता हूं, मुक्त आकाश में पंख फैला करके विचरण किया करता हूं। तू ऊपर नहीं आता है, नीचे ही बैठ के चांद को तकते रहता है। जानते हो चकोर ने क्या कहा? उस चातक पक्षी ने कहा कि ओ गिद्धराज, ये सच है कि मैं तेरी जैसी ऊंचाइयों पर नहीं उड़ सकता हूं, लेकिन तेरी जैसी ऊंचाइयों पर उड़ने से फायदा क्या है? बोले मतलब क्या फायदा नहीं है। बोले फायदा क्या है, तू आकाश में उड़कर भी मरे हुए मुर्दे पे निगाह रखता है और मैं धरती पर रहकर भी चांद पर निगाह रखा करता हूं। जिंदगी इसका, तेरी दृष्टि में तो मरा हुआ मुर्दे का मांस है, अरे ऊंचा उठकर भी मुर्दे को देखता है और मैं धरती पर रहकर भी चांद को देखता हूं। मेरी और तेरी सोच में इतना ही अंतर हुआ करता है। एक बात याद रखिए, सोचना है आपको, जो चांद पर दृष्टि रखते हैं वो महान हुआ करते हैं, और जो मुर्दों पर दृष्टि रखते हैं ऊपर उड़कर भी उनकी ऊंचाइयों का कोई महत्व नहीं हुआ करता है। एक बात याद रखना नासिक वालों, किस जगह बैठे हो इसका कोई महत्व नहीं होता, किस सोच से बैठे हो ये महत्वपूर्ण हुआ करता है। आपकी सोच क्या है, आपकी थिंकिंग क्या है, आपके विचार क्या है। अपने बच्चे को ऐसी डिग्रियां मत दिलाओ कि गिद्ध की तरह आसमान में उड़े और मांस पर नजर रखे। अरे ऐसे संस्कार दो कि नीचे बैठ करके चांद पर देखने की ताकत जो रखता हो वह हमारे जीवन के संस-, ये संस्कार देना है, ध्यान रखना। ये बातें स्कूलों में नहीं पढ़ाई जाएंगी, ये Pulak Sagar की पाठशाला में ही तुम्हें पढ़ाया जाएगा। ये प्रवचन माला नहीं है, ये मैं कोई प्रवचन नहीं कर रहा हूं, मैं आपसे बातें कर रहा हूं, मैं आपके घरों को संवारने का प्रयास कर रहा हूं, मैं आपके जीवन को बदलने का प्रयास कर रहा हूं। अरे बहुत हो गया मंदिरों का जीर्णोद्धार, आओ अब इंसान का जीर्णोद्धार करें, उसके विचारों का जीर्णोद्धार करें। कहां गई वो संस्कृति हमारी, कहां गई वो हमारी परंपराएं, कहां गए वो हमारे आदर्श? कौन होगा इसका जिम्मेदार? आपने अपने बच्चों को महंगे महंगे स्कूलों में दाखिला कराया होगा, किसी देश के राष्ट्रपति की तरह एक पत्र लिखा है। हाँ, तुम तो कहते हैं हमारे बच्चे को मारना नहीं, नहीं तो जेल में ठूस देंगे, हमारे बच्चे को डांटना नहीं, हमारे बच्चे को प्रताड़ित नहीं करना। और हम जब पढ़ते थे और स्कूल में यदि बैत डंडे पड़ते थे और माँ से बताते थे टीचर ने मारा, तो हमारी माँ कहती थी कोई बात नहीं बेटा, मैंने नहीं मारा, तेरे गुरु ने मारा है ना। मेरी माँ कहती थी कि बेटा मार पड़े धम धम और विद्या आए छम छम। ध्यान रख। कहाँ के वो संस्कार, कहाँ गई वो हमारी परंपराएं? विचार करिए, सोचना है आपको, हमें अपनी प्राचीनता में लौटना पड़ेगा। मालूम है आपने अपने बच्चे के टीचर को बोला कि इसे कुछ जिंदगी भी सिखाना। अखबार में आया, माँ-बाप परेशान करते हैं बच्चों को, अच्छे नंबर लाना, अच्छे नंबर लाना। बेटा डिप्रेशन में जाता है, आत्महत्या कर लेता है, निराश हो जाता है, उदास हो जाता है, हताश हो जाता है। उसकी जिंदगी का एक ही मकसद है, अच्छे नंबर लाना, अच्छे नंबर लाना, अच्छे नंबर लाना। नहीं, उन नंबरों से जिंदगी नहीं बना करती है मेरे भाई। आपसे पूछना चाहता हूं, मीराबाई कौन से अच्छे नंबर लेकर के आई थी? सूरदास के पास कौन से अच्छे नंबर थे? राम कौन सी स्कूल में जाकर के पढ़े थे? और महावीर ने कौन सी पाठशाला में जाकर के पढ़ा था? अरे ये तो वो लोग थे, वो महान लोग थे जिनको साइन करना भी नहीं आता था, जिन्हें लिखना भी नहीं आता था। कबीर कहते हैं कि कागज कलम छुई नहीं, मशीन लीनी हाथ। ये कोई स्कूल नहीं गए, इनके पास कोई कोर्स नहीं था, ये कोई डिग्रीधारी लोग नहीं थे, लेकिन इन्होंने अपनी जिंदगी में वो कामयाबी हासिल की कि अच्छे अच्छे पढ़े लिखे लोग इन पर पीएचडी कर रहे हैं, इन पर रिसर्च किया करते हैं। मान्यवर, जिंदगी केवल नंबरों का खजाना नहीं हुआ करता है, जिंदगी जीने का ढंग देखिए।